गाइस तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट topic के ऊपर बात करेंगे और वो है कि कैसे Stump Mics ने, आपको पता है Stump Mic मिडिल स्टंप पर लगा रहता है तो कैसे Stump Mic ने पूरे क्रिकेटिंग जगत को रेवोल्यूशनाइज कर दिया, यानी बिल्कुल बदल दिया। ओके मैं आपको तीन Ways बताऊंगा जिससे Stump Mic ने क्रिकेटिंग जगत को बिल्कुल चेंज कर दिया। ओके तो बिना देरी किए आइए इस podcast episodes को शुरू करते हैं। रीज़न वन रीज़न वन ये है कि जो भी ऑडियंस Cricket को टेलीविज़न पर देख रही है या फिर ऑडियो पे सुन रही है, Stump Mics इन सभी ऑडियंस को ये मौका देता है कि आप Cricket को क्लोज रहकर एक्सपीरियंस करो, चाहे वो धोनी की आवाज़ हो जो कि कुलदीप यादव को गाइड कर रही है कि कहाँ पे बॉल डालना है, या फिर ऋषभ पंत और टिम पेन के बीच कन्वर्सेशन हो। Stump Mics की कन्वर्सेशन जो कि फील्ड पर हो रही है वो कैच करता है और ये फैंस को काफ़ी एक्साइटिंग लगता है। आप खुद से ही पूछिए, आपको Stump Mics की आवाज़ सुनने में काफ़ी मज़ा आता है, राइट? तो ये पहला रीज़न है और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है डीआरएस। डीआरएस में आपको थर्ड अंपायर की आवाज़ सुनाई देती है, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। ओके, तो थर्ड अंपायर की आवाज़ को इंट्रोड्यूस इसलिए किया गया ताकि आप थर्ड अंपायर की कन्वर्सेशन को अच्छे से सुन सको। ओके, जिसने कि Cricket को बिल्कुल रेवोल्यूशनाइज कर दिया। Okay, reason two, reason two ये है कि अब लीगल अथॉरिटीज़ ग्राउंड पर हो रही हर चीज़ पर नज़र रख सकती है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि दो प्लेयर्स के बीच स्लेजिंग होती है, ओके, और ये स्लेजिंग इस हद तक बढ़ जाती है कि कभी-कभी रेसिस्ट कमेंट्स या फिर कुछ गलत अपशब्दों का इस्तेमाल हो जाता है। ओके, तो लीगल अथॉरिटीज़ इसके ऊपर एक्शन ले सकती है। रीज़न थ्री, अब जो रीज़न थ्री है ना, इसके बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता, और वो है Stump Mics की मदद से फ्री एडवर्टाइजमेंट होती है। मैं बताता हूँ कैसे। देखिए, आपने बहुत बार सुना होगा कि जब दो प्लेयर्स के बीच बातचीत होती है Stump Mic के करीब, तो कभी-कभी क्या होता है कि एक प्लेयर दूसरे प्लेयर के बारे में, उनके स्पॉन्सर्स के बारे में कुछ बोल देते हैं या फिर अपने स्पॉन्सर को प्रमोट करने के लिए कुछ बोल देते हैं। ओके, ऐसी कन्वर्सेशन मतलब होती रहती है ग्राउंड पर। जैसे कि, uh, लेट्स से कि एक प्लेयर है ए और दूसरा प्लेयर है B. Okay, B wicket keeping कर रहे हैं और ए बैटिंग कर रहा है। ओके, तो कभी-कभी क्या होता है, ए बी को कह रहा है कि पता है मेरा स्पॉन्सर पता है ये काम करता है, मेरा स्पॉन्सर इतना अच्छा है। ओके, या फिर ए बी को कह सकते हैं कि तेरा स्पॉन्सर क्या करता है, ओके, तेरा स्पॉन्सर मतलब उसकी खासियत क्या है। ओके, तो कभी-कभी ग्राउंड पर स्पॉन्सर्स के ऊपर भी बातचीत होती है और ये ब्रॉडकास्टर्स को काफ़ी पसंद आती है और ये as a free advertisement tool भी यूज़ होता है। ओके, जो कि बहुत सारे, ये तो 90% Cricket फैंस को पता ही नहीं है और ये मुझे भी पता नहीं था। ओके, तो ये थे तीन Ways या फिर तीन रीजंस जिसके कारण से Stump Mics ने क्रिकेटिंग जगत को बिल्कुल रेवोल्यूशनाइज कर दिया या फिर चेंज कर दिया। I hope कि आपको ये podcast episode इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं, आप जिस भी प्लेटफॉर्म पर भी सुन रहे हैं। आपसे मुलाकात होगी और एक अमेजिंग podcast episode में, क्योंकि दिल में Cricket इसलिए Dil Hai Cricket. धन्यवाद।